हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Hum Tum or Zaika में। दोस्तों, आज हम Hum Tum or Zaika में बनाने जा रहे हैं चना चाट। चना चाट दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए हम फटाफट से कुरकुरी, क्रंची, चटपटी चना चाट बनाना शुरू करते हैं। चना चाट बनाने के लिए दोस्तों आप देख लीजिए, मैंने काबुली चनों को रात को ही पानी में अच्छे से धोकर भिगो दिया था और सुबह मैंने इनका पानी चेंज कर दिया है। अब हम इन्हें बॉईल करने के लिए रख देंगे। गैस की फ्लेम को आप ऑन कर लीजिए और कुकर को गैस के ऊपर रख दीजिए। और दोस्तों चने के साथ पानी भी कुकर में आप डाल दीजिए। चना चाट के लिए दोस्तों मैंने बड़े-बड़े चने लिए थे और भीगने के बाद ये अच्छे से और अच्छे से फूल कर बड़े हो गए हैं। तो हमारी इससे चना चाट जो है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसमें एक सीटी आने का इंतज़ार करेंगे। एक सीटी हो गई है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जो प्रेशर कुकर में है उसी में हम चनों को पकने देंगे। प्रेशर अच्छे से निकल गया है दोस्तों। अब हम कुकर को खोल लेते हैं। आप देख लीजिए चने हमारे अच्छे से बॉईल हो गए हैं। इनका पानी हम तुरंत ही निकाल देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। एक चना दोस्तों मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए दबाने से टूट रहा है। हमको इन्हें इतना ही बॉईल करना है, इनको बिल्कुल मैश नहीं करना है। अब दोस्तों एक कपड़े या तौलिए पे इस तरीके से आप चनों को फैला दीजिए और इस तरीके से तौलिए से चनों को ऊपर से पोंछ लीजिए, सुखा लीजिए। इन्हें दोस्तों पूरी तरह से सूखने में आधा घंटा लग जाएगा, तो खुली हवा में पंखे के नीचे आप इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। आधा घंटा हो गया है दोस्तों और आप देख लीजिए चने जो हैं हमारे अच्छे से सूख गए हैं, बहुत अच्छे से ड्राई हो गए हैं। ये देखिए हाथ में बिल्कुल भी पानी नहीं लग रहा। इनका पूरी तरह से सूखना बहुत ज़रूरी है, वरना ये तेल में तलते वक्त उछटेंगे, तेल हमारे ऊपर भी उड़ सकता है, इसीलिए आप इन्हें अच्छे से सुखा लीजिए। तलने के लिए दोस्तों आप देख लीजिए मैंने पैन में तेल डालकर पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था।
तेल गर्म हुआ है या नहीं ये चेक करने के लिए दोस्तों हम इसमें एक चना डालेंगे। ये देखिए तेल में बबल्स आ रहे हैं। हमारा तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। तो एक कटोरी से या कप से आप इसमें एक साथ चने छोड़ दीजिए और तुरंत ही पैन को ढक दीजिए। चनों में दोस्तों हल्का सा गीलापन रह ही जाता है, इसीलिए तेल में डालते ही चटकते हैं, उछटते हैं, इसीलिए आप इसे तुरंत ढक दीजिए और ढकने के बाद तीन मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पर इसे आप ऐसे पकने दीजिए। तीन मिनट हो गई है दोस्तों, हम इसे खोलकर देख लेंगे और हम इसे अब एक बार चला भी लेंगे। चनों को दोस्तों हमें मीडियम हाई फ्लेम पर ही पकाना है, इसी पे हमें इसको तलना है। तीन मिनट हम इसे ढककर पकाएंगे और 10 से 12 मिनट हम इसे इस तरीके से ढक्कन हटाने के बाद पकाएंगे। ये देखिए दोस्तों, चनों में से चटकने की आवाज़ आना बंद हो गई है और ये तेल में तैरकर अच्छे से ऊपर आ गए हैं। तो हमारे जो चने हैं वो बहुत अच्छे से तले गए हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही आराम आराम से धीरे धीरे आप इसे बाहर निकाल लीजिए। इनका कलर भी आप देख सकते हैं अच्छे से गोल्डन हो गया है। तो हमें चनों को इस तरीके से ऐसे ही तलना है। दोबारा दोस्तों दूसरा पावा भी हम वैसे ही डालेंगे। चनों को एक साथ तेल में छोड़ दीजिए और तुरंत ही इस पर ढक्कन लगा दीजिए और तीन मिनट तक इसे मीडियम हाई फ्लेम पर पकने दीजिए। इन्हें तलने में दोस्तों 12 से 15 मिनट लग जाएंगे। बहुत ही पेशेंस के साथ आराम आराम से हम इन्हें तलेंगे। और ढक्कन हटाने के बाद आप इसे एक बार इस तरीके से चला लीजिए और बीच बीच में इसे आप चलाते रहिए। ये देखिए दोस्तों, हमारा दूसरा पावा भी तलकर बिल्कुल तैयार हो गया है। चने जो हैं ऊपर अच्छे से तेल में तैर कर ऊपर आ गए हैं। तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। आराम से आप इसे बाहर निकाल लीजिए और गैस की फ्लेम को आप बंद कर दीजिए।
तो दोस्तों, ये जो चने हैं, चना चाट है, आप दिवाली पर भी बना सकते हैं। अगर अपने गेस्ट को भी आप ये सर्व करेंगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इसे बनाने के बाद एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए। ये दो से तीन महीना आराम से चलती है। ये तीन महीने बिल्कुल भी नहीं बिगड़ती। तो आप देख लीजिए, हमारे जो चने हैं वो बहुत अच्छे से तलकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इनके ऊपर डालेंगे मसाले। हम एक कटोरी ले लेंगे। कटोरी में दोस्तों सबसे पहले हम डालेंगे कश्मीरी मिर्च। ये ज़्यादा तीखी नहीं होती, इसीलिए मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ। अगर आप तीखी मिर्च ले रहे हैं तो आप थोड़ा कम डालिए। अब दोस्तों हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब दोस्तों इसी में हम डालेंगे वन फोर्थ स्पून हल्दी और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। ये सारे मसाले डालने के बाद दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ स्पून काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर। अब दोस्तों सारे मसालों को हम इस तरीके से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। मसालों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मसाले भी हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं, आप देख लीजिए। अब हम इस मसाले को चने के ऊपर डाल देंगे। और चनों को मसाले के साथ अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मसाले चने में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। बहुत ही अच्छे से हमारी चना चाट बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी लग रही है, ये बहुत ही टेस्टी लग रही है। मैं आपको इसे एक बॉल में निकाल कर दिखा देती हूँ। आप बताइए दोस्तों, आपको ये चना चाट कैसी लगी? आप भी इसे ट्राई कीजिए, बनाइए। और दोस्तों अपने कमेंट्स, सजेशंस मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। और साथ ही बताइए मैं आपके लिए और क्या बना सकती हूँ। साथ ही दोस्तों मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.